गुड मॉर्निंग एवरीवन। व्लॉग की शुरुआत कर रही हूँ उत्कर्ष की बनाई इस छोटू सी अलमारी से। <laughs> कुछ ना कुछ बनाता रहता है, मुझे भी अच्छा लगता है। और इस बार उसने बनाया है कि मैं अपने छोटे छोटे से सामान इसमें रखूँगा। इतनी छोटू सी बनाई है कि मुझे तो आश्चर्य हो रहा था कि वो इसमें क्या ही रखेगा, लेकिन मुझे बड़े क्यूट सा लगा तो मैंने सोचा चलो इसे अपने ब्लॉग में शेयर करती हूँ। काफ़ी सारी चीज़ें वो बनाता है और कभी-कभी कुछ ऐसी चीज़ें बना देता है कि मेरा ना उनको अपने पास से हटाने का मन नहीं करता। मुझे लगता है ये तो मेरे काम की चीज़ बन गई है। तो ये तीन खंड बनाए हैं जैसा अलमीरा में होता है और जितना भी है बारीकी से वो काम करता है, मुझे बहुत अच्छा लगा। और रक्षाबंधन का त्यौहार निकला है, लेकिन हमारे यहाँ तो रक्षाबंधन होना नहीं था इस बार। लेकिन क्या करें, इतनी सारी मेमोरीज़ हैं, इतनी सारी यादें हैं कि हम लोग जो है कोई आए ना आए, हम अपने घर में ही एक दूसरे के साथ हर चीज़ सेलिब्रेट करते थे। उत्कर्ष की दीदी बुआ अपना राखी रक्षा सूत्र भेज देती थी तो चाचा को वो बांध देता था, चाचा उसको बांध देते थे। तो सारी चीज़ें हम लोग जो है याद कर रहे थे। और इतना बड़ा त्यौहार होता है जिसका उत्कर्ष को बेसब्री से इंतज़ार होता है। चौगुना खुश हो जाता है अगर उसकी दीदी आ जाती है, उसकी कज़न सिस्टर अगर आ जाती है तो उसके पैर ज़मीन पे नहीं टिकते हैं, इतना ज़्यादा खुश होता है। और हर राखी एकदम देख देख के पसंद करता है और उसकी दीदी उसके लिए कम से कम तीन से चार तरह की राखी भेजती है। सो यही हमारा सेलिब्रेशन हर साल का हुआ करता था कि अपने दादाजी को, अपने पापा चाचा को यही राखी बांधता था और एक एक स्टेप सीखता था, मैं बताती जाती थी और वो एंजॉय करता था। बट इस बार जो है बहुत मायूस हो गया था और एग्ज़ाम की वजह से दीदी बुआ आ नहीं पाती हैं। ऐसे टाइम में ये त्यौहार पड़ता है कि आना बड़ा मुश्किल हो गया है। जब बच्चे छोटे रहते हैं तो महिलाएं मायके एंजॉय कर लेती हैं, लेकिन जब बच्चे बड़े हो जाते हैं, पढ़ाई शुरू हो जाती है, फिर जाना आना बड़ा मुश्किल हो जाता है। मेरे भाई भी बहुत दूर दूर रहते हैं तो मैं तो उनको बाई पोस्ट भेज देती हूँ और बस इन्हीं सारी चीज़ों को एंजॉय करके हम लोग खुश हो जाते थे। मैं और मम्मी जी तो केवल दर्शक होते हैं, बाकी ये लोग तीनों चारों आपस में मिलके सेलिब्रेट करते हैं और मैं पकवान बना देती हूँ। लेकिन इस बार ये सब कुछ नहीं हुआ क्योंकि हमारे यहाँ ऐसा कुछ होना नहीं था, बट उसकी दीदी बुआ की राखी आ गई थी। सो मायूसी भरा माहौल था और फिर भी उत्कर्ष ने खुशी खुशी बांध ली। हम लोगों को बाबूजी की बहुत याद आ रही थी, आना स्वाभाविक भी है क्योंकि <laughs> हर चीज़ में तो हमेशा साथ में ही रहते थे। लेकिन ठीक है, अब कुछ ना कुछ आदत तो डालनी ही पड़ती है। हर किसी के जीवन में इस तरह का फ्रेज़ आता है, यही कह कह के एक दूसरे को समझा रहे हैं। आ, बहुत मुश्किल से ये समय गुज़र रहा है और अभी भी ऐसा टाइम पीरियड बचता है कि हम लोगों को समझ में नहीं आता कि इसे कहाँ यूटिलाइज़ किया जाए। और मौसम बहुत उतार चढ़ाव वाला है, बहुत तरह के इन्फेक्शन फैले हैं, सो उस सभी चीज़ों का हम लोगों को ध्यान रखना होता है। सो जितना भी मैंने अपनी शादी के बाद यहाँ पे रक्षाबंधन सेलिब्रेट किया है, उसका एक छोटू सा मैंने बंच बना के कल सबके साथ एंजॉय किया।
Hello everyone, welcome to my channel. दोस्तों मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है और जो न्यू सब्सक्राइबर हैं उनका हार्दिक अभिनंदन है। दोस्तों कैसे हैं आप सब? मैं अंकिता जबलपुर से कर रही हूँ आप सबका स्वागत। और मैं थोड़ी सी ठीक नहीं हूँ क्योंकि कल मैं ना गिर गई हूँ अपने रूम में और मुझे बहुत ज़्यादा चोट, अंदरूनी चोट लगी है। <laughs> क्या हुआ मुझे खुद नहीं पता। इस हाथ में, पूरे हाथ में बहुत पेन है, बहुत ज़्यादा। छिला कटा तो ज़्यादा नहीं है, बहुत थोड़ा सा ही है, लेकिन पेन जो हो रहा है ना, मेरा पूरा फुल बॉडी का जो मतलब वज़न है वो एक कोहनी के ऊपर मैं टेक के गिरी हूँ। तो बाप रे <laughs> समझ ही नहीं आ रहा कि कैसे एक्सप्लेन करूँ। हंसी आ रही है लेकिन चलो ठीक है। आर्निका और कई सारी दवाएं ली मैंने, हल्दी दूध लिया, पेन कम होता है, फिर उसके बाद फुल बॉडी पेन चालू हो जा रहा है, फुल बॉडी पेन। और रात में तो मुझे इतनी छटपटाहट थी कि मैं क्या ही बोलूँ, तो नींद भी ठीक से नहीं हुई। यही सब अब शुरू हो गया है, कहीं गिरना, कहीं कुछ करना। और गिरी तो मैं ऐसे फ़नी अंदाज में हूँ ना कि वो बताने में भी मुझे शर्म आ रही है, तो मैं तो नहीं बता रही हूँ, बस मैं गिर गई हूँ, चोट लग गई है और <laughs> ठीक हो जाऊँगी, कुछ कुछ टाइम लगेगा, I think कुछ दिन लग जाएंगे। अच्छा, इसके अलावा एक बहुत ही क्यूट सा अपडेट है मेरे पास उत्कर्ष को लेके कि उत्कर्ष की मैम ने पहली बार उत्कर्ष को समझाया क्लास में कि बेटा आप अपने पेरेंट्स को जाके सॉरी बोलो क्योंकि आपका ध्यान जो है पढ़ाई से हट गया है, पेरेंट्स बहुत परेशान है। मैं तो लिटरली बहुत परेशान जल्दी हो जाती हूँ, सो मैंने इसके पापा को बोला था। और जो चीज़ें हम लोगों को समझ में आई कि घर का जो माहौल था वो तो था ही था, साथ में हमारी एक मिस्टेक कि हमने इसको लैपटॉप और वो मोबाइल दिखाया। और अगला हमारे साथ जो हुआ कि भाई बच्चा जो है ना स्कूल गया और पता नहीं क्यों सडनली मैम ने इसको एकदम लास्ट उसमें बिठा दिया, लगातार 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 लास्ट में बैठ के बच्चे ना बातें करते हैं एक दूसरे से, तो ये लोग ना फिल्मों की बातें, फिल्मी डिस्कशन पूरा का पूरा चल रहा था इनका। सो, ये चीज़ मैडम के भी उसमें आई और हम लोगों के भी उसमें आई कि भाई बच्चा अगर पीछे बैठेगा तो फिर तो वो उनको कोई नहीं रोक सकता है। मैडम हेड डाउन करने को बोलती हैं लेकिन बच्चे कहाँ करते हैं, कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ खुरापात हो ही जाती है। तो एक ये चीज़ है कि वापस से सिंसियरली मतलब उत्कर्ष ने वापस से सब चीज़ें शुरू की हैं जैसा ये पहले किया करता था, उससे मैं बहुत खुश हूँ, बहुत ज़्यादा। और मैं इसको बहुत ज़्यादा लाड़ू प्यारू भी कर रही हूँ क्योंकि देखो जब मैं शिकायत करती हूँ, जब मैं कंप्लेंट करती हूँ, जब मैं डांटती हूँ, तो कहीं ना कहीं अगर ये कुछ अच्छा काम करता है तो अप्रिशिएशन तो बनता ही है ना। तो इसने इतना चेंज लाया कि ये अपने इस रूम में जहाँ पे मैं बैठ के अभी व्लॉग बना रही हूँ, ये उत्कर्ष का रूम है, ये हमेशा मुझसे ही चिपका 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 रह रहा है। मैं नीचे रहती हूँ तो वहीं बैठ के पढ़ेगा, वहाँ टीवी भी चलती है मम्मी जी की वजह से, तो इसका ध्यान तो बटना ही बटना है, वहाँ कुछ इसको लर्न नहीं होता, बस ये कोरम पूरा करता है राइटिंग का। तो अभी कुछ दिनों से मैंने नोटिस किया है ये एक डेढ़ घंटे इस कमरे में आके बैठता है, पढ़ता है, अपनी टेबल को बहुत अच्छे से अरेंज करके रखता है और मुझे दिखाता है पूरा वर्क और मेहनत कर रहा है। कुल मिला के मुझे इसकी मेहनत दिख रही है कि हाँ चलो बच्चे का ध्यान वापस से लगा। और कहीं ना कहीं एक होता है कि अगर बच्चे खुद से सिंसियर हो जाएं, उनको टोकने की ज़रूरत ना पड़े ना, तो सब चीज़ें बहुत स्मूथली चलती हैं। तो चलो ठीक है, स्कूल में भी इसको थोड़ा सा मैडम ने समझाया, कहीं ना कहीं उस चीज़ का असर पड़ा। मैं तो पीछे लगी रहती हूँ और इस छोटे से चेंज से मैं बहुत खुश हूँ। उसमें ये होता है कि चलो ठीक है, बच्चा थोड़ी देर आर्ट एंड क्राफ्ट करना चाहता है तो मैं बिल्कुल नहीं रोकती हूँ। और उत्कर्ष ने एक बहुत ही सुंदर सी ड्राइंग बनाई है, वो भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी। फर्स्ट टाइम इसने कुछ ऐसा बनाया है, बाकी टाइम तो ये हमेशा झोपड़ी, गार्डन, खेत खलियान कुछ ऐसे ही बनाता था, लेकिन इसने इस बार ये बनाया, इससे भी मैं बहुत खुश हूँ। और आप लोग भी देख के बताइए कि क्या कमी रह गई है, क्योंकि इसने सबसे यही बोला है कि इसमें थोड़ी बहुत कुछ भी जो भी कमी है मैं तो समझ रहा हूँ, आप लोग भी बताइए तो मैं इसको सुधारूंगा। तो ये सेंटेंस भी मुझे बहुत अच्छा लगा कि चलो बच्चा बड़ा हो रहा है, ग्रो हो रहा है और सही दिशा में जा रहा है। तो बस आप लोग आशीर्वाद दीजिए और आप लोगों की बातें, आप लोगों के कमेंट्स भी ये पढ़ता है। जब भी कभी कुछ ऐसा आता है तो मैं इसको ज़रूर से पढ़ाती हूँ, क्योंकि इंस्पिरेशन मिलती है। जैसे मुझे हिम्मत मिलती है वैसे इसको भी इंस्पिरेशन मिलती है। तो मैं चाहती हूँ कि बस इसी तरह आप लोग अपना प्यार और आशीर्वाद इसको भी देते रहे। सो, उत्कर्ष के साथ साथ हम सभी लोग थोड़ा सा अपने वापस से रूटीन में और वापस से अपनी मेहनत करने लगे हैं। जो भी हमारा था, इसके पापा का भी कहीं पे कुछ सिलेक्शन हुआ है, वो मैं बाद में बताऊंगी जब एकदम कंफर्मेशन लेटर आ जाएगा, तब मैं आप लोगों के साथ उसे शेयर करूंगी। लेकिन हाँ चलो, बहुत दिनों बाद एक कुछ हैप्पीली हैप्पीली टाइप की फीलिंग आ रही है, थोड़ा सा एक मन में उत्साह है, थोड़ा सा सेलिब्रेशन टाइप का माहौल है। तो सेलिब्रेट तो हम नहीं करेंगे, लेकिन हाँ हम जो है खुश हैं बहुत ज़्यादा। और जब आप अंदर से खुश होते हो तो सारी चीज़ें बहुत अच्छी हो जाती हैं। सो बस यही जो है ना इंस्पिरेशन चाहिए, यही आशीर्वाद मुझे भी लगातार चाहिए वापस से। कहते हैं ना कि गिर के संभलना, गिर के उठना और फिर उसके बाद चलते चलते गिरना, ये सब चीज़ें इसलिए होती हैं कि हम उन सब चीज़ों की वैल्यू कर सकें। हमेशा खुशी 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 का माहौल होगा तो आप भी पागल हो जाएंगे। ज़्यादा मद में तो हाथी भी पागल हो जाता है ना, मदमस्त हाथी को आपने देखा है कि फिर वो क्या करता है, किसी को उससे मतलब हानि पहुँच रही है तभी उसको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। तो हमेशा यही होता है कि जब आपको बहुत ओवरलोडेड खुशियाँ मिलती हैं, फिर थोड़ा सा एक फ्रेज गम का आता है ताकि आप उसकी वैल्यू कर सके। तो समहाउ मुझे भी बहुत दिनों बाद बहुत अच्छी सी फीलिंग आ रही है और इसको मैं बहुत अच्छे से इंजॉय भी करना चाहती हूँ और इससे कुछ सीख लेके आगे बढ़ते रहना चाहती हूँ। तो थैंक यू सो मच. इसी के साथ मैं आज का वीडियो यहीं पे एंड कर रही हूँ। आप लोगों से ले लेती हूँ विदा। कुछ खास नहीं है वीडियो में, लेकिन हाँ दिल की बातें शेयर करने का तो कोई ना कोई बहाना मुझे चाहिए और वो मैं करती रहती हूँ अपने वीडियोज़ के ब्लॉग के थ्रू। तो चलिए, आप लोगों में से जो लोग नए हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगी कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियोस को लाइक कीजिएगा और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ उसे शेयर कीजिएगा दोस्तों। और इसी तरह अपना प्यार और आशीर्वाद मुझ पर बनाए रखिएगा। बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा।
Bye bye and thank you for watching.